नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रेया। अनूपपुर जिले के तराई क्षेत्रों में उस वक्त दहशत का माहौल बन गया जब जंगली हाथियों ने क्षेत्र में दस्तक दी। आपको बता दें, अनूपपुर जिले के कोतमा वन परिक्षेत्र के अंतर्गत टांकी बीट के जंगल में करीब 40 हाथियों के समूह की आमद हुई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार उनतालीस हाथियों के समूह ने 27 सितंबर की रात को छत्तीसगढ़ के मरवाही वन मंडल के भौता उसाड से होते हुए Madhya Pradesh के सीमावर्ती जंगल में प्रवेश किया है। पिछले दिनों अनूपपुर जिले के बिजुरी थाना अंतर्गत वेलगांव पंचायत में सात हाथियों के समूह ने एक ही परिवार के तीन सदस्यों को कुचलकर मार डाला। टांकी बीट के आसपास कई गाँव हैं, इसलिए कोतमा वन परिक्षेत्र में दहशत का माहौल बना हुआ है। वन विभाग ने आम आदमियों से जंगल की तरफ न जाने व रात को घरों से बाहर न जाने की अपील की है। साथ ही तराई जंगली क्षेत्र में रहवासियों को दू, दूसरे जगह पहुँचा दिया गया है और आग जलाकर भी रखा गया है। बता दें, सोमवार मंगलवार की दरमियानी रात यह हाथी तीन ग्रामीणों के घरों की दीवार को तोड़कर आ, कई किसानों की बाड़ी में लगे गन्ने और केले की फसल को उन्होंने नुकसान पहुँचाया है। वन विभाग की टीम हाथियों की मूवमेंट पर लगातार नजर बनाए हुए है और रहवासियों को भी लगातार हिदायत दे रही है कि जंगल वाले क्षेत्रों में वह न जाएँ।
क्षेत्र के छत्तीसगढ़ से सटे टांकी गाँव में करीब 40 हाथियों का दल घुस चुका है और प्रशासन के मुताबिक, फॉरेस्ट विभाग के मुताबिक लगभग 20 हाथियों के और आने की संभावना है। हम, मैं लगातार प्रशासन के संपर्क में हूँ। हमने वहाँ पर स्कूल भवन और पंचायत भवन में गद्दे डलवा दिए हैं, खाने पीने की व्यवस्था प्रशासन द्वारा कर दी गई है। मैं आप सभी से निवेदन कर रहा हूँ कि जिन लोगों के भी कच्चे मकान हैं या ऐसे मकान हैं जो हाथियों द्वारा रात में नुकसान पहुँचाए जा सकते हैं, कृपा पूर्वक वो सारे लोग अपना घर छोड़ के पंचायत भवन या स्कूल भवन में शिफ्ट हो जाएँ, आ जाएँ। वहाँ उनके खाने पीने सोने की पूरी व्यवस्था कर दी गई है। देर रात्रि उन हाथियों का मूवमेंट फुलकोना और डूमर कछार ग्राम पंचायत की तरफ भी हो सकता है या अन्य आसपास के गाँव की तरफ भी हो सकता है। तो आसपास।